जानिए आसमान के titanic कहे जाने वाले hindenburgairship की कहानी। जिंदा जल गए थे छत्तीस लोग। ये घटना 6 मई एक की है। Hindenburg airship ने 3 मई को जर्मनी के फ्रैंकफर्ट से अमेरिका के न्यू जर्सी के लिए उड़ान भरी थी। जब एयरशिप न्यू जर्सी पहुंचा तो मौसम खराब हो गया। कंट्रोल रूम से कहा गया कि वह तूफान से दूर जाकर आसमान में उड़ता रहे, क्योंकि एयरशिप की लैंडिंग बहुत मुश्किल होती थी। जब मौसम ठीक हुआ तो लैंडिंग की इजाजत मिली। अभी कुछ ही वक्त बीता था कि हवा का रुख hindenburgairship के खिलाफ होने लगा। ऐसे में दो रास्ते थे। वहीं कैप्टन ने दूसरा तरीका चुना और एक तगड़ा मोड़ लेते हुए हवा के रुख के खिलाफ लैंडिंग साइट पर पहुंचने का फैसला किया। ऐसा कहा जाता है कि इस शार्प मोड़ लेने के चलते एयरशिप के पिछले हिस्से के कुछ स्टील के तार टूट गए, जिससे गैस चैम्बर को नुकसान पहुंचा। इससे गैस लीक होने लगी। जब एयरशिप को लैंड कराया जाता है तो कुछ रस्सियां नीचे फेंकी जाती थीं। रस्सियों के सहारे एयरशिप को नीचे खींचा जा रहा था, लेकिन तभी एयरशिप के पिछले हिस्से में आग लग गई। शिप में काफी हाइड्रोजन गैस भरी थी।